Hello everyone, in this video we will discuss important और most repeated questions of MEG 7 जो कि है आपकी इंडियन इंग्लिश लिटरेचर जिसका कंप्लीट नेम है। सो, इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की है जिसमें जो इम्पोर्टेंट रिपीटेड पोइट्री सेशन है जो आपका क्वेश्चन नंबर वन आता है उसको डिस्कस किया है। उन्हीं में से आपको देखने को मिल जाएगा जो आपका क्वेश्चन नंबर वन है। ये जो पेपर का पैटर्न है सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो इसमें आता है all questions question number one is compulsory and attempt any four. तो क्वेश्चन नंबर वन जो होता है वो होता है पोइट्री बेस, वो लिखना होता है, कुछ लाइंस गिवन होती हैं और रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट में भी आपको क्या होता है फाइव सिक्स पोइट्रीज की लाइन गिवन होती है फोर फाइव लाइंस में और उसमें से कोई चार या पाँच करने होते हैं। इसको डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि जितनी भी इंपॉर्टेंट पोइट्रीज हैं रिपीटेड प्रीवियस ईयर की, इससे पहले की वीडियो में मैंने उसे कंप्लीट कर दिया है। आप उसका लिंक मैं इसी के जो का कमेंट सेक्शन है वहाँ पे प्रोवाइड कर दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। अदरवाइज आप देखेंगे इससे पहले जो भी एक रिसेंट वीडियो अपलोड हुई है चैनल पे वो उसी की है। नाउ <clears throat> बात करते हैं अब कि जो क्वेश्चन नंबर टू होता है और जो आपका क्वेश्चन नंबर फाइव तक होता है, इसमें कैसे पेपर का पैटर्न आता है। लाइक अगर पैटर्न की बात करूँ तो क्वेश्चन नंबर टू में दो क्वेश्चन होते हैं, उसमें से एक करना है। फिर थ्री में भी दो क्वेश्चन होते हैं, उनमें से एक करना है। फोर में भी दो क्वेश्चन होते हैं, उसमें से एक करना है। और फाइव में दो क्वेश्चन होते हैं, उसमें से एक करना है। तो इस तरीके से पेपर का पैटर्न इसका होता है। एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की वीडियो भी अपलोड है चैनल पे, आप उसको भी देख लीजिए क्योंकि प्रीवियस ईयर देखने के बाद आपको एक गाइडेंस मिल जाता है। अब हम बात करें अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तो देखिए क्वेश्चन नंबर है आपका discuss Mulk Raj Anand Untouchable as a social novel. ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है अनटचेबल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है discuss the character of Murthy in Raja Rao's Kanthapura. तो यहाँ पे क्या बताना है कि जो राजा राव में मूर्ति का करेक्टर है उसको एलाबोरेट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप देखेंगे तो जो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है discuss Mahatma Gandhi's Hind Swaraj as a post colonial text. तो हिंद स्वराज के बारे में बताना है और चैनल पे ऑलरेडी बहुत अच्छे से नोट्स के साथ हिंद स्वराज की वीडियो अपलोडेड है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आ, इसी का, इसी के आगे आप एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप करके लिख सकते हैं हिंद स्वराज के बाद। Critically comment on Anita Desai use of imagery in her novel Clear Light of the Day. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Gajar Halwa. Do you agree Gajar Halwa is a scratching comment in our social inequality, give reason. तो ये क्वेश्चन गाजर हलवा से पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है discuss Ruskin Bond. Ruskin Bond की जो शॉर्ट स्टोरी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि no room for a leopard, ये इन्हीं की एक शॉर्ट स्टोरी है।
तो इसके बारे में ये इनका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और गाजर हलवा जो शॉर्ट स्टोरी है बहुत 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 रिपीट करती है। अगर मैं गांधी जी की बात करूँ तो गांधी जी का हिंद स्वराज बहुत रिपीट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, discuss the dominant themes of Salman Rushdie waves in the novel Midnight Children. तो मिडनाइट चिल्ड्रन से यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है कि उसके थीम्स को बताना है। अब आप देख लीजिए मिडनाइट चिल्ड्रन से क्वेश्चन आ रहा है, clear light of the day से आ रहा है, हिंद स्वराज, गांधी जी का गाजर हलवा, रस्किन बॉन्ड्स जो है उनकी, उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है, उनकी स्टोरी से क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट एक टॉपिक बचता है आपका, क्या है, महेश दत्तानी का प्ले तारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा उसी का है, discuss Mahesh Dattani play Tara as a social tragedy. Social tragedy किस तरीके से है ये आपको एलाबोरेट करना है अपने वर्क में। एक और अगर मैं शॉर्ट स्टोरी की बात करूँ तो जो शॉर्ट स्टोरी है शशि देश पांडे की, उसके ऊपर भी लिखा जाता है। क्वेश्चन क्या आ जाता है, discuss Shashi Deshpande as a short story writer. तो शशि देश पांडे के बारे में और उनकी एक दो शॉर्ट स्टोरी को बिल्कुल ब्रीफ में बताना है। सो, ऑलमोस्ट इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं मैंने उनको कवर कर दिया है। इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, clear light of the day से एक क्वेश्चन आ जाता है। अगर ऑटोबायोग्राफी आ रही है तो वहां पे नेहरू जी की आ जाती है। नेहरू की मेजोरिटी टाइम जो ऑटोबायोग्राफिकल क्वेश्चन आता है, जो नॉन फिक्शनल प्रोज से क्वेश्चन आता है, या तो वो नेहरू जी पे आता है तो गांधी जी पे आता है, ठीक है। कांतापुरा से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अगर मैं ब्रीफली बात करूं कि आपको क्या करना है, तो जो नॉन फिक्शनल प्रोज है वहां से आपको गांधी जी और नेहरू जी के इन दोनों टॉपिक्स को नहीं छोड़ना है। आफ्टर that आप अनटचेबल, अनटचेबल में भागा का करेक्टर, टाइटल, कभी-कभी थीम्स पूछ लिए जाते हैं। कांतापुरा, ठीक है। और ऐसा देखा जाता है कि अनटचेबल और कांतापुरा में दोनों नॉवेल्स के क्वेश्चन में चॉइस होती है, मतलब कि एक ही क्वेश्चन में दोनों नॉवेल्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनमें से कोई एक करना होता है। उसके बाद clear light of the day से क्वेश्चन आता है, मिडनाइट चिल्ड्रन और तारा तो इतना इंपॉर्टेंट है कि लास्ट क्वेश्चन आपका तारा से ही होगा, ठीक है। चाहे उसके थीम्स पूछ लें, करेक्टर्स पूछ लें, इनइक्वालिटी पूछ लें, इनजस्टिस पूछ लें, जो भी पूछ ले, बट तारा का तो एक क्वेश्चन आना ही आना है। पोएट्री की अगर मैं बात करूँ तो जो इससे पहले की वीडियो अपलोड की है उन दस पोएट्रीज में से ही आपको सारी पोएट्रीज मिल जाएंगी, जो आपका क्वेश्चन नंबर वन होगा। शॉर्ट स्टोरी की अगर मैं शॉर्टली बात करूँ तो शॉर्ट स्टोरी में क्या आ जाता है आपका, जो बहुत बहुत रिपीट होता है वो आपका गाजर हलवा हो गया, एस्ट्रोलॉजर्स डे हो गया, मिरेकल हो गया और रस्किन बॉन्ड का कोई भी वर्क हो गया। बस ये, ये शॉर्ट स्टोरीज हैं चार जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने इतना कर लेना आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है, आप बहुत अच्छा स्कोर करके आएंगे, the best करके आएंगे। सो, फालतू की बातें नहीं करेंगे अपनी वीडियो में, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में विद न्यू टॉपिक और न्यू कंटेंट। कुल भी नहीं करेंगे, मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में विद न्यू टॉपिक और new content. Stay connected, thank you and good luck for your exam.